बिहार के पचहत्तर फीसदी हिस्से से लोग पटना चार घंटे में पहुंच जाएंगे। जो निचले ब्यूरोक्रेसी के निचले स्तर पर जो है, इस बात के बारे में बहुत ज़्यादा मतलब जागृति शायद नहीं है कि विकास से क्या फ़ायदे हैं।
नमस्कार, आप देख रहे हैं NATION NEWS और मैं हूं रितांभरा आपके साथ। NATIONAL HIGHWAY AUTHORITYOFINDIA के GENERAL MANAGER lieutenant colonel CHANDAN VATSA ने बताया कि साल 2024 तक बिहार के 75% जगह से लोग पटना केवल 4 घंटे में पहुंच सकेंगे। ये है VISION 2024। आइए देखिए उन्होंने क्या कुछ कहा इस VIDEO में।
इसके लिए सबसे प्रमुख कारण जो है बिहार में हम लोगों को ज़मीन मिलने में भूमि अधिग्रहण की सबसे बड़ी समस्या होती है। भूमि अधिग्रहण में विलंब ही परियोजनाओं के विलंब का सबसे बड़ा कारण है। फंड की कोई दिक्कत नहीं, आपने अभी भाषण में सुना माननीय गडकरी जी ने कहा कि पैसे की कोई भी कमी भारत सरकार के पास में नहीं है, पैसा प्रचुर मात्रा में उपलब्ध है, लेकिन पैसा कहाँ लगाएंगे? ज़मीन होगा तभी तो लगाएंगे पैसा। अगर कहाँ उसको सड़क बनाएंगे, कहाँ पुल बनाएंगे, ज़मीन होगी तभी। वैसे सबसे महत्वपूर्ण ज़मीन है और ज़मीन के अधिग्रहण की कार्रवाई में वाकई काफ़ी विलंब होता है।
क्यों सर, सारा तंत्र तो आप ही लोग का है। ये
हमारा नहीं है, ज़मीन जो अधिग्रहण है वो राज्य सरकार का है, जिम्मेदारी राज्य सरकार जिम
सर ये
अच्छा सर, एक चीज पूछना, क्या राज्य सरकार केंद्र सरकार के कोऑर्डिनेशन में काम नहीं करती जिस पर डिले होता है?
नहीं काम करती है, लेकिन हमको लगता है कि राज्य सरकार और केंद्र सरकार तो एक ही गठबंधन है, एक ही पार्टी है, इसलिए ये ये समस्या नहीं है। समस्या है कि जो निचले ब्यूरोक्रेसी के निचले स्तर पर जो है, इस बात के बारे में बहुत ज़्यादा मतलब जागृति शायद नहीं है कि विकास से क्या फ़ायदे हैं, विकास से आने वाली पीढ़ियों को क्या फ़ायदा हो सकता है। विकास से जैसे मान लीजिए किसी ज़िले का जिला भू अर्जन पदाधिकारी है, वो सबसे पहली कड़ी है जिसने ज़मीन का अधिग्रहण करना है, लेकिन उसको भी शायद इस बात की समझ नहीं है कि जब तक सड़कें नहीं बनेंगी तो उनके बच्चों का खुद का भविष्य भी अंधकार में रहेगा और वहीं से समस्याएं शुरू होती है। जो निचले स्तर का, ऊपरी स्तर से तो काफ़ी कोऑर्डिनेशन रहता है, काफ़ी सहूलियत मिलती है, लेकिन निचले स्तर से आखिर काम तो नीचे सुना है ना।
क्यों सर, क्यों मतलब ऐसा रहे हैं?
जागृति का अभाव है, जो हमको लगता है जागृति का अभाव है। लोग जानते नहीं है कि विकास के, अगर विकास के महत्व को लोग इतना ही जानते तो चीन देखिए उन्नीस सौ अठहत्तर में उसकी जीडीपी आपकी जीडीपी से कम थी और आज उसकी जीडीपी आपकी जीडीपी से पाँच गुना छः गुना ज़्यादा हो गई है, है ना। क्यों हो गई? विकास एक ऐसी चीज़ है जो कि हर व्यक्ति को समझना पड़ेगा कि विकास जब तक नहीं होगा तब तक आपका अपना जीवन, आपके आने वाली पीढ़ियों का जीवन अंधकार में रहेगा।
सर, मंत्री जी कई बार कहते हैं कि बिहार के किसी भी कोने से आप पाँच छः घंटे में राजधानी आ जाएंगे। पाँच छः घंटे में लोग हाजीपुर आ जाते हैं, लेकिन हाजीपुर से पटना जाने में अभी पाँच छः घंटे लग जाता है लोगों को। तो क्या इसके लिए समय से योजनाएं नहीं बनती है या कार्यान्वयन होने में समय लगता है?
ये सबसे बड़ी समस्या दोनों ही है। समय से कई दफ़े योजनाएं नहीं बनती हैं, जब ज़रूरत हो जाती है उसके बाद योजनाएं ज़मीन पर आती हैं, और कई दफ़े योजनाएं बन भी जाती हैं लेकिन क्रियान्वयन में प्रॉब्लम होती है जिसकी वजह से परियोजनाएं विलंबित हो जाती हैं। दोनों ही कारण है। अब आप देखिए, जैसे पाँच घंटे की बात है, कई दफ़े तो हम लोग एक जगह से सौ किलोमीटर ट्रेवल करने में पाँच पाँच छः छः घंटे लग जाता है। चूँकि सड़कें उतनी उस रफ्तार से नहीं बढ़ी हैं, उनका चौड़ीकरण उस रफ्तार से नहीं हुआ जिस रफ्तार से मांग बढ़ी है, जिस रफ्तार से गाड़ियों की संख्या बढ़ी है, जिस रफ्तार से इकोनॉमिक डेवलपमेंट हुआ है, उस रफ्तार से नहीं बढ़ी है। अब जैसे एक सड़क का भी आपने जिक्र सुना होगा, माननीय गडकरी जी ने अपने भाषण में कहा औरंगाबाद से दरभंगा का परियोजना के बारे में कहा उन्होंने, जो 7,700 करोड़ रुपए की शायद भारतवर्ष की अकेली सबसे बड़ी परियोजना है। अब उस परियोजना के वाकई बन जाने के बाद से माननीय मुख्यमंत्री जी ने तो 5 घंटे की बात कही है, लेकिन वो परियोजना जब बन जाएगी औरंगाबाद से पटना होते हुए, बिदुपुर होते हुए, समस्तीपुर होते हुए दरभंगा, तो बिहार के 75% हिस्से से लोग पटना 4 घंटे में पहुंच जाएंगे। 5 घंटे की बात छोड़ दीजिए, 4 घंटे में वो एक्सप्रेसवे कंट्रोल्ड, एक्सेस कंट्रोल्ड उसको बनाएंगे और पूरा ग्रीन फील्ड बना रहे हैं ताकि उसमें कोई आबादी भी सड़क के किनारे किनारे ना हो कि गाड़ियां तेज़ रफ्तार में चलेंगी तो एक्सीडेंट हो, उन सबको भी बचाते हुए, इसलिए पूरा ग्रीन फील्ड बना रहे हैं हम लोग।
तमाम खबरों के लिए बने रहे हमारे साथ और देखते रहे NATION NEWS.